Hello everyone, welcome back to my channel NiviKiRasoi. So friends, आज हम बनाने जा रहे हैं butterscotch flavour ice cream. आज हमने पैकेट वाले पाउडर से instant butterscotch icecream बनाकर तैयार की है दोस्तों, जिसमें आपको कोई भी तामझाम नहीं करना है, कोई भी झंझट नहीं करना है। बहुत ही आसानी से कम समय में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और delicious butterscotch flavour ice cream आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। बस इसे सेट होने में ही टाइम लगेगा, इसके अलावा आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। सो butterscotch icecream बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मार्केट से butterscotch ice cream mix powder purchase किया है तलाटी कंपनी का। मार्केट में आपको अलग-अलग ब्रांड के अलग-अलग आइसक्रीम मिक्स पाउडर मिल जाएंगे, आप कोई भी परचेज़ कर सकते हैं आइसक्रीम बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है, लेकिन अभी गैस की फ्लेम को चालू नहीं किया है। इसमें मैंने आधा लीटर दूध डाल दिया है, तो फुल क्रीम मिल्क का ही इस्तेमाल करना है आपको आइसक्रीम बनाने के लिए। पैकेट को खोलने के बाद आप देखेंगे इसमें दो पैकेट अंदर निकले हैं। दोनों पैकेट को खोलकर आपको दूध में डाल देना है। तो अभी हम गैस की फ्लेम को चालू नहीं करेंगे, पहले हम पैकेट को डालेंगे। दोनों पैकेट के पाउडर को दूध के साथ पहले हम अच्छे से मिला लेंगे और फिर मिलाने के बाद ही गैस की फ्लेम को चालू करेंगे। गैस की फ्लेम को चालू करने के बाद आप मीडियम फ्लेम पर ही इसको बॉईल कीजिए। अच्छे से मिलाने के बाद गैस की फ्लेम को मैंने चालू कर दिया है और मीडियम पर रखा है और लगातार चलाते हुए आपको इसे बॉईल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आइसक्रीम का जो मिक्स है इसमें बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो जैसे ही इसमें बॉईल आ जाता है, अब आपको इसे करीब करीब 10 मिनट के लिए इसी तरह से कुक करना है। वैसे पैकेट में सारे इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, आप उसमें भी रीड कर सकते हैं। उसमें सिर्फ 3 से 4 मिनट के लिए ही इसे बॉईल करने के लिए कहा गया है, लेकिन मैंने इसे यहाँ पर करीब करीब 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से बॉईल कर लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। तो यहाँ पर अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे टिफ़िन बॉक्स में सेट होने के लिए रखेंगे। आइसक्रीम मिक्स को मैंने इस तरह से चला चला कर ठंडा कर लिया है करीब 10 मिनट के लिए। आइसक्रीम हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है। तो यहाँ पर मैंने एक टिफ़िन बॉक्स ले लिया है जिसमें मैं आइसक्रीम को सेट करने वाली हूँ। आइसक्रीम का सारा मिक्स आप इस बॉक्स में डाल दीजिए। उसके बाद करीब करीब 2 घंटे के लिए हम इसे फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए। तो इसका ढक्कन बंद करके आप इसे पहले 2 घंटे के लिए सेट कर लीजिए। करीब करीब 2 से 2.5 घंटे हो चुके हैं। आइसक्रीम को मैंने फ्रीज़र में से निकाल लिया है और आइसक्रीम अभी हमारी पूरी तरह सेट नहीं हुई है। इसके पहले आइसक्रीम को हमें ब्लेंड करना होगा। तो आइसक्रीम को ब्लेंड करने के लिए मैं इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप मिक्सर के जार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके पहले भी मैंने कई सारी पैकेट वाली आइसक्रीम बनाई है, आपके साथ वीडियो भी शेयर किए हैं जिसमें मैंने पहले मिक्सर के जार में ही इसे ब्लेंड किया है।
आप ये बिल्कुल भी मत सोचिए कि मिक्सर के जार में आप इसे ब्लेंड करेंगे तो आपकी जो आइसक्रीम है वो ठीक से नहीं बनेगी। आइसक्रीम बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, बस आपको करना क्या है कि रुक रुक कर मिक्सर के जार को चलाना है। एक से दो मिनट के लिए चलाइए, लेकिन थोड़ा चलाइए फिर रुक जाइए, थोड़ा चलाइए फिर रुक जाइए, इसी तरह से आप चलाते जाइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बीटर से आइसक्रीम को बहुत ही बढ़िया से फेंट लिया है और आइसक्रीम हमारी कितनी ज़्यादा लाइट और सॉफ्ट हो गई है दोस्तों। ये यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस आइसक्रीम बनकर तैयार हो, होती है। तो यहाँ पर इसे फेंटने के बाद अब हम फिर से इसे उसी टिफ़िन बॉक्स में डालेंगे सेट करने के लिए। सारी आइसक्रीम टिफ़िन बॉक्स में डालने के बाद ऊपर से कुछ चॉप ड्राई फ्रूट्स हम ऐड कर रहे हैं। ड्राई फ्रूट्स ऐड करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स या नट्स इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से डालने के बाद हम इसे बंद करके फिर से फ्रीज़र में रखेंगे सेट होने के लिए। तो यहाँ पर एक पॉलीथिन मैंने लगा दी है जिससे कि इसके ऊपर आइस क्रिस्टल्स ना पड़े। छः से सात घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट आप इसे फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दीजिए। आइसक्रीम को हमने अच्छे से सेट कर लिया है तो अब हम आइसक्रीम को निकालने वाले हैं और निकाल कर हम सर्व करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आइसक्रीम हमारी बहुत अच्छे से सेट हो गई है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फ्लफ़ी एकदम मार्केट स्टाइल आइसक्रीम हमने बनाकर तैयार की है। तो यहाँ पर आइसक्रीम स्कूप से हम आइसक्रीम निकालेंगे। अगर आपके पास आइसक्रीम स्कूप नहीं है तो आप कोई भी गोल चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं आइसक्रीम निकालने के लिए। और यहाँ पर ठंडी ठंडी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बटर स्कॉच आइसक्रीम अब आप सर्व कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। साथ ही मेरे अमेजिंग recipes के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हम जल्दी ही हाज़िर होते हैं एक नई रेसिपी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।